14 सेंटीमीटर भुजा के वर्ग में बने अंतःवृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। चित्र बनाते हैं और प्रश्न को चित्र से समझते हैं। 14 सेंटीमीटर का एक वर्ग है, उसमें एक वृत्त है, अंतःवृत्त है। तो स्पष्ट है कि यदि वर्ग की भुजा हमें 14 सेंटीमीटर मिली है तो जो अंतःवृत्त है उसका व्यास होगा 14 सेंटीमीटर, अर्थात त्रिज्या होगी उसकी 7 सेंटीमीटर। तो यहाँ वर्ग की एक भुजा है 14 सेंटीमीटर, इसलिए जो अंतःवृत्त है उसकी त्रिज्या होगी 7 सेंटीमीटर। तो त्रिज्या यदि हमें ज्ञात है तो परिधि हम जानते हैं टू पाई आर होती है। यदि आर त्रिज्या है इसलिए सूत्र टू पाई आर से वृत्त की परिधि हो गई टू पाई आर, आर का मान रख दिया 7 सेंटीमीटर, अर्थात दो गुणा बाईस बटे सात गुणा सात, सात से सात कट गया, दो गुणा बाईस अर्थात मान हो गया 44 सेंटीमीटर। तो वृत्त की परिधि 44 सेंटीमीटर है। किसी वृत्त की परिधि व त्रिज्या का अंतर 74 सेंटीमीटर है, उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हम मान लेते हैं कि वृत्त की त्रिज्या है आर, तो परिधि वृत्त की हो जाएगी टू पाई आर. हमारा सूत्र है, वृत्त की परिधि का सूत्र है टू पाई आर, इसलिए आर त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि हो जाएगी टू पाई आर. अब प्रश्न में हमें परिधि और त्रिज्या का अंतर 74 सेंटीमीटर है ये दिया है, तो प्रश्नानुसार two pi r minus r बराबर है 74 सेंटीमीटर। आर हम कॉमन ले लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो आर कॉमन लेने से ब्रैकेट में क्या आ जाएगा टू पाई माइनस एक और इसका मान है 74, अर्थात आर का मान कितना हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा चौहत्तर बटे दो पाई माइनस एक। जो दो पाई माइनस एक लेफ्ट हैंड साइड में है वो राइट हैंड साइड में आएगा तो वो भाग में आ जाएगा, वो हर बन जाएगा, तो आर बराबर हो गया चौहत्तर बटे दो पाई माइनस एक। अब हम पाई जानते हैं बाईस बटा सात होता है, पाई का मान बाईस बटा सात लिख दिया, तो आर बराबर हो गया चौहत्तर बटे दो गुणा बाईस बटे सात माइनस एक। तो हर में यदि हम सरल करें तो लघुत्तम होगा सात और हम प्राप्त करेंगे सात गुणा सात, सात हमारा लघुत्तम हो गया, तो दो गुणा बाईस अर्थात चौवालीस माइनस सात, ये हमने हर में प्राप्त किया, हर का अंश है। तो सात, चौवालीस माइनस माइनस सात सैंतीस होते हैं, इसलिए सरल करने से ये मान हो गया चौहत्तर बटे सैंतीस बटे सात। सात जो है वो ऊपर चला जाएगा, अंश अंश बन जाएगा, तो मान हो गया चौहत्तर गुणा सात बटे सैंतीस। सैंतीस को यदि हम चौहत्तर से, चौहत्तर को हम सैंतीस से काटें तो दो बार कट गया, मान हो गया दो गुणा सात अर्थात चौदह सेंटीमीटर, सात गुणा दो चौदह सेंटीमीटर। तो त्रिज्या का मान है चौदह सेंटीमीटर। हमें प्रश्न में क्या ज्ञात करना है? वृत्त का क्षेत्रफल। हमें प्रश्न में प्रश्नानुसार वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिज्या हमने ज्ञात कर ली, त्रिज्या हमारी चौदह सेंटीमीटर है। वृत्त का क्षेत्रफल हम जानते हैं पाई आर स्क्वायर होता है, तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, इसमें हमने आर का मान रख दिया चौदह सेंटीमीटर, तो मान हो गया बाईस बटे सात इंटू चौदह का स्क्वायर, अर्थात कैलकुलेट करते हैं तो ये मान आता है 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसलिए वृत्त का क्षेत्रफल 616 सेंटीमीटर स्क्वायर है।